गए। आज का जो टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी महत्वपूर्ण उन सभी बच्चों के लिए जो अभी प्रिपरेशन कर रहे हैं, या तकनीक आयोग के हो तब या LRC के हो तब, सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सूचना है। यदि मेरे चैनल पे आप नए हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो यदि पसंद आए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा, ताकि इस तरह का वीडियो जब भी मैं अपडेट करूँ उसकी जानकारी सर्वप्रथम आपको मिल जाए। सो गाइज, आज हम आपको बताने वाले हैं कि तकनीक आयोग के माध्यम से जेई का बहुत सारा बहाली आया था और सबसे बड़ा मुद्दा यह है कि बिहार सरकार का कैसा नीति है, कैसा रणनीति है, हम आज हम आपको स्पष्ट रूप से इस वीडियो के माध्यम से दिखाने की कोशिश करेंगे। क्योंकि आप देख लीजिए कि LRC के माध्यम से जो बहाली आया था कंट्रेक्चुअल, उसको रद्द करते हुए फिर से पुनः बहाली का मतलब ब्यौरा जारी किया गया है और उसको बीसीईसी के माध्यम से एग्जाम कंडक्ट कराने का मतलब हवाला दिया गया है। तो हम आपको बता दें कि ये और कैसा नौकरी है, तो कंट्रेक्चुअल है भाई मेरे। अब बताइए कि कंट्रेक्चुअल नौकरी के लिए आपको एग्जाम देना पड़ रहा है और नौकरी कितने दिनों की होगी, एक साल की होगी। मतलब अभी टेम्परेरी जो होगा एक साल की ही ना होती है, एक्सटेंशन भले हो या ना हो उसके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन अब क्या है कि उसके लिए एग्जाम कंडक्ट कराया जा रहा है और उसके लिए पैसा पे भी करना पड़ेगा। लेकिन एक तकनीक आयोग का भी गठन हुआ था 2014 के चौदह में, ठीक है ना। और वहां पे क्या हुआ था कि परमानेंट नौकरी आपको मिलेगा सिर्फ मार्क्स बेसिस। ये कैसा रणनीति है भाई मेरे कि आपका मतलब, मतलब कंट्रेक्चुअल नौकरी लीजिए तो उसमें आप एग्जाम दीजिए और परमानेंट नौकरी लीजिए तो बिना एग्जाम के लीजिए, तो भैया तो परमानेंट नौकरी बा काहे नहीं लेगा, सबसे बड़ी बात ये। और हम आपको बता दें कि दो नीति थी बिहार सरकार की, एक तकनीक आयोग LRC या इवन हम आपको बता दें कि बीसीसी नहीं तो कोई भी एग्जाम मतलब कंडक्ट करवा दे रही है तो बीसीसी के माध्यम से करवा दे रही है, अमीन का हो तब या LRC लैंड रेवेन्यू का हो तब, उसी तरह से है बीटीएससी, ठीक है ना। तो बीटीएससी के बारे में हम बता दें कि विगत मतलब आपको 2019 में चा, मतलब 6000 बहाली आई थी जेई का, वो अभी तक क्लियर नहीं हुआ। मतलब उसके बीच क्या मत, मतलब पता नहीं। अब जो भी बहाली आई है आप नज़र उठा करके देख लीजिए, उसके साइट पे जा करके देख लीजिए कि कोई भी बहाली आई है वो दो साल से कम लगा हो, मतलब साल भर से कम लगा हो, कोई भी नहीं। और कोई भी ऐसा बहाली आया हो जिसमें मतलब बिना केस का वो क्लियर किया हो, सब पे केस है, सारे पे बहाली पे केस है, वो चाहे ट्विटर का हो तब या लैंड रेवेन्यू का हो तब या आपका तकनीक आयोग जेई का हो तब या इवन आपका किसी भी एएनएम का हो तब, सब पे केस है, सब पे केस है, ठीक है ना। और बिना केस मतलब एक नीति ही हो गया है कि यदि आप तकनीक आयोग के माध्यम से यदि किसी बहाली का मतलब पार्टिसिपेट कर रहे हैं बहाली में तो आपको केस लड़ना पड़ेगा, वो एक आपका अभिन्न अंग बन जा रहा है हाई कोर्ट, ठीक है ना। तो इस तरह का रणनीति अपनाया जा रहा है और वो भी टाइम टाइम फीस हो जा रहा है, ठीक है ना। एगो फुटले फुटले एगो के पेनिए नहीं है, तो इस तरह का रणनीति तो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेगा बच्चा। लेकिन अब हम आपको बता दें कि लैंड रेवेन्यू का क्या स्थिति है। लैंड रेवेन्यू डिपार्टमेंट का हम एक बात बता देते हैं कि इन्होंने पूर्व में, ठीक है ना, अमीन का बहाली निकाला था और उसमें क्या किया था कि इन्होंने एग्जाम कंडक्ट करवाया था। एग्जाम कंडक्ट करवाने के बावजूद भी वो एग्जाम को निरस्त कर दिया गया। फिर पुनः फिर वही माध्यम को अपनाते हुए फिर से एग्जाम लेने की बात की जा रही है। तो ये भी कहीं ना कहीं मतलब, मतलब स्टूडेंट के लिए एक मजाक बन करके रह गया है बहाली, ठीक है ना। बच्चे जितना तत्परता से तैयारी करते हैं, पढ़ाई करते हैं और उसके अनुरूप कोई कार्य नहीं होता है और एग्जाम देने के बावजूद भी, रिजल्ट आने के बावजूद भी जब उसको रद्द कर दिया जाता है तो ये कहीं ना कहीं दुख से भरा हुआ है और बच्चों को मतलब काफ़ी तकलीफ होता है, काफ़ी झेलना पड़ता है तकलीफ, ठीक है ना। तो ये सब रणनीति पता नहीं ईश्वर जाने क्या है कि एक तो फुटले फुटले वो के पेनिए नहीं है, ठीक है ना। हम आगे लेके हम इस पे बात करने वाले हैं, हम इस मुद्दा पे बात करने वाले हैं। बहुत सारे नेतागण भी हमारे चैनल को मतलब ब्राउजिंग करते हैं, देखते हैं। हम उनको इस वीडियो के माध्यम से ये संदेश देना चाहते हैं और जितने भी मेरे फॉलोअर हैं या देख रहे हैं इस वीडियो को, इस वीडियो को मतलब कोशिश करें कि नीतीश ये मुख्यमंत्री के पास पहुंचा दे, ताकि उनको ये चीज़ सोचना पड़े कि अब आप क्या किए थे कि बिहार में आपने बताया था कि जब भी मतलब तेजस्वी जी ने बताया था कि जैसे हमारा सरकार बनेगा हम 10 लाख रोजगार देंगे पहिलका कलम से। चलिए मानते हैं पहिलका कलम से नहीं, पाँच मतलब बीसवा पच्चीसवा कोनो कलम से साल के अंदर में आप रोजगार दीजिएगा। तो रोजगार का मतलब ये नहीं हुआ कि आप नर्स के बहाली दे दिए, नहीं आशा का बहाली दे दिए, नहीं उसके संग पुलिस वाला के दे दिए। तो खाली एक डिपार्टमेंट में बहाली देने से नहीं ना होगा मेरे भाई, आपको देना पड़ेगा। आपको जैसे पॉलिटेक्निक भी बहुत सारे बच्चे हर साल करके निकल रहे हैं और सिर्फ सिविल का ही बच्चा नहीं ना है, सारे ट्रेड का, सारे ब्रांच का बच्चा है और आईटीआई से रिलेटेड भी बहुत सारे बच्चे हैं पास हो रहे हैं आपके राज्य में। और यहाँ पे क्या है कि अदर राज्य से भी बहुत सारे फायदे उठा ले रहे हैं। तो ये 40% का जो आरक्षण है बिहार सरकार ने जो दिया है बिहार के बच्चों के लिए, ये आरक्षण को बढ़ाया जाए, क्योंकि हो सकता है कि बिहार से जैसे बच्चे जाते हैं बाहर एग्जाम देने, इवन केरला कर दे, मध्य प्रदेश कर दे, या इवन आपको झारखंड बगल में ले लेना, बगल में पड़ोसी राज्य जो झारखंड है वो पूर्ण रूप से 100% डोमिसाइल कर दिया। नाक सीधा ना छू करके बैक डोर से छुड़वाता है, लेकिन वो आप समझ जाइए क्या कि वो 100% डोमिसाइल है वो, ठीक है ना। तो आप वहां पे कंडक्ट नहीं कर सकते हैं एग्जाम, आप वहां पे पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। तो हम बिहार तो ऐसो पिछड़ा है और यहाँ पे सबसे ज्यादा बेरोजगारी है, तब पर भी सदाव्रत बांट रही है ये लोग। तो यहाँ पे 85% तो कर ही देना चाहिए, आप खाली कह देने से नहीं, आपको करना ही पड़ेगा। और सबसे बड़ी चीज है 10 लाख आपको रोजगार पुराना है, तो आप इस रणनीति पे काम बिल्कुल मत कीजिए। आप भी माननीय प्रधानमंत्री जी की तरफ बात नहीं कीजिए कि 2 करोड़ रोजगार देंगे तो रोजगार प्राइवेट हो, चाहे कचौड़ी बेचिए चाहे जलेबी बेचिए, वो सब रोजगार है। उसमें आप उस तरह से नहीं कीजिए कि आशा का नौकरी नौकरी दे दीजिए, चाहे मतलब एएनएम का दे दीजिए, चाहे चपरासी का दे दीजिए। नौकरी का मतलब हुआ कि आपको सारे डिपार्टमेंट में जितने भी जैसे आपके फैकल्टी निकल रहे हैं आपके कॉलेज से, आपके राज्य में पास हो रहे हैं हर साल, प्रति साल आपको इतना बच्चे निकल रहे हैं, जैसे पॉलिटेक्निक से हो गया, आईटीआई से हो गया या बीटेक से हो गया, तो उनको सेपरेट देना होगा। और सबसे बड़ी बात हम ये भी बता दें आपको कि अब डॉक्टर जो एमबीबीएस करता है बच्चे, नहीं एमबीबीएस वाले बच्चे यदि उनका बहाली नहीं आता है तो वो एमबीबीएस वाले बच्चे क्या नर्स का या कंपाउंडर का नौकरी करने के लिए तैयार हो जा रहे हैं? ये तो सबसे बड़ा दुख भरा चीज़ है। वही चीज़ हो रहा है तकनीक आयोग में कि बीटीएससी में क्या है, जेई का बहाली है और जेई के पोस्ट पर बीटेक वाले भी दावेदारी ठोक रहे हैं, तो ये सब तो गलत है बिल्कुल, ठीक है ना। बीटेक वालों के लिए भी बहाली जब आने लगेगी, उनका सीट दिखने लगेगा तो वो लोग भी मार नहीं करेगा, ठीक है ना। तो ये हो सकता है कि आप सबके हित में काम करें, ठीक है ना। यदि मेरे वीडियो से यदि दुख हुआ हो तो सॉरी, लेकिन मेरे चैनल पे आप नए हैं तो इस वीडियो को देख रहे हैं, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। Okay, bye bye.